हेलो class7, तो इस वीडियो में हम लोग क्लास 7 NCERT science के chapter 5 का क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं। और हमारा चैप्टर क्या है, physical and chemical changes. तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ वीडियो में लास्ट तक बने रहें ताकि आप हर एक क्वेश्चन के एक्सप्लेनेशन को अच्छे से समझ सकें। और अगर आप इस चैप्टर के एक्सप्लेनेशन को नहीं देखे हैं तो आप मेरे प्रीवियस वीडियो को देख सकते हैं। तो हम शुरू करते हैं अपना क्वेश्चन आंसर। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, कह रहा है कि हमको कुछ चेंजेज का लिस्ट दिया गया है और इन चेंजेज को हमको क्लासीफाई करना है एज physical और केमिकल चेंज। और physical और केमिकल चेंज के प्रॉपर्टी को तो हम समझते हैं, तो हम शुरू करते हैं सॉल्व करना। पहला है फोटोसिंथेसिस। अब हम जानते हैं कि फोटोसिंथेसिस जो कि प्रकाश संश्लेषण है, इसमें केमिकल रिएक्शन तो होता है। तो हम लोग केमिकल चेंज के दौरान पढ़े थे कि जो भी केमिकल रिएक्शन है वो केमिकल चेंज के कैटेगरी में आता है। तो पहला तो यहाँ से क्लियर हो गया कि photosynthesis is a chemical change, is a chemical change. दूसरा कि हम देखते हैं कि फोटोसिंथेसिस में एक नया प्रोडक्ट प्रोड्यूस होता है जिसको हम लोग ग्लूकोज कहते हैं या स्टार्च भी कह सकते हैं, या ऑक्सीजन के फॉर्म में भी एक प्रोडक्ट तैयार होता है जो कि पहले के प्रोडक्ट से कम्प्लीटली डिफरेंट है। पहले का प्रोडक्ट क्या होता था, तो हम कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर ये सब लेते थे, साथ ही साथ सनलाइट और क्लोरोफिल का प्रेजेंस होता था। अब ये जो ग्लूकोज बना है ये कम्प्लीटली न्यू प्रोडक्ट है, that's why photosynthesis is a chemical change. दूसरा क्या है, डिजॉल्विंग शुगर इन वाटर। अब जब हम शुगर को पानी में चीनी को घोलते हैं तो क्या होता है, कोई नया प्रोडक्ट बनता है क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि शुगर का जो टेस्ट है पहले मीठा था, आज भी मीठा है, मीन्स पानी में घोलने के बाद, और पानी का अपना जो टेस्ट है वो मेंटेन्ड है, इसलिए no new product is formed in this activity. So ये क्या है, ये physical चेंज है। physical को हम पी से रिप्रेजेंट कर देते हैं। आगे क्या है, तीसरा पॉइंट है बर्निंग ऑफ कोयल। अब बर्निंग ऑफ कोयल में क्या होता है, जब हम कोयल को जलाते हैं तो ऐश प्रोड्यूस होता है, साथ में स्मोक प्रोड्यूस होता है। ऐश क्या है, कम्प्लीटली न्यू प्रोडक्ट है क्योंकि उसका प्रॉपर्टी कोयल से काफ़ी डिफरेंट है। तो ये क्या हो जाएगा, ये केमिकल रिएक्शन हो जाएगा। साथ ही साथ हम देखते हैं कि बर्निंग भी एक प्रकार का केमिकल रिएक्शन ही है, इसलिए बर्निंग ऑफ कोयल क्या होगा, केमिकल चेंज होगा। नेक्स्ट क्या है, मेल्टिंग ऑफ वैक्स। अब यहाँ पे कन्फ्यूजन होता है मेल्टिंग ऑफ वैक्स के केस में कि मेल्टिंग ऑफ वैक्स और बर्निंग ऑफ कैंडल दोनों दो चीज़ है। मेल्टिंग ऑफ वैक्स क्या है, melting of wax physical change है। क्यों physical चेंज है? क्योंकि वैक्स जो मेल्ट कर गया उसको हम लोग रिवर्स कर सकते हैं, it is reversible, और जो भी चेंज रिवर्सिबल है वो physical चेंज के कैटेगरी में आता है। तो मेल्टिंग ऑफ वैक्स को हम क्या बोलेंगे, physical चेंज, पी से रिप्रेजेंट कर दिए। नेक्स्ट क्या है, beating of aluminium to make aluminium foil. Means aluminium को जब आप पीट पीट करके चदरे के रूप में उसको इनलार्ज कर देते हैं तो इसको आप किस चेंज के कैटेगरी में रखेंगे, तो ऑब्वियस है इसको आप physical चेंज के कैटेगरी में रखेंगे। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जब आप एल्यूमिनियम को पीटते हैं तो इससे इसकी physical प्रॉपर्टी में चेंज आता है, जैसे कि इसके शेप, साइज, इन सब चीज़ों में बदलाव आएगा, ना कि कोई नया प्रोडक्ट बन जा रहा है। एल्युमिनियम फॉइल जो है, एल्युमिनियम का जो सीट बन रहा है वो एल्युमिनियम जैसा ही है, उसका नेचर, प्रॉपर्टी सारा चीज़ वैसा ही है, केवल physical प्रॉपर्टी चेंज हो रहा है, कोई नया प्रोडक्ट नहीं बना है। That means it is a physical change.
Now last one is digestion of food. Digestion of food मतलब क्या हुआ, भोजन का पचना। अब भोजन पचता है तो क्या होता है, उसका कम्प्लीटली न्यू फॉर्म हो जाता है। अब ह्यूमन बींग्स के केस में हम लोग पढ़े हैं कि ATP के फॉर्म में हो जा रहा है एडेनोसाइन ट्राइफॉस्फेट, या एनर्जी के फॉर्म में यह कन्वर्ट हो जा रहा है। तो जो हम लोग राइस वगैरह खाए हैं वो पहले दूसरे मॉलिक्यूल्स में था, कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन के फॉर्म में, अब उसके बाद उसका फॉर्म अगेन चेंज हो रहा है, तो that means कि एक न्यू प्रोडक्ट बन जा रहा है विथ न्यू नेचर। और दूसरा है कि ये रिवर्स भी नहीं हम कर सकते हैं, पचे हुए भोजन को वापस आप गेहूँ चावल बना के मुँह से नहीं निकाल सकते हैं। That's why it is a chemical change. तो ये था हमारा पहला क्वेश्चन कि हम क्लासिफिकेशन किए हैं कि किस प्रकार से कुछ कुछ चेंज केमिकल चेंज है और कुछ चेंज physical चेंज है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ट्रू फॉल्स है। अब ट्रू फॉल्स में क्या हो रहा है, हमको पहला क्वेश्चन दिया है कि cutting a log of wood into a pieces is a chemical change. कह रहा है कि अगर आप लकड़ी के लट्ठा को काटते हैं टुकड़ों में तो क्या यह केमिकल चेंज है? ऑब्वियस है नहीं है, क्योंकि लकड़ी का जो भी पीसेस होगा वो सारा लकड़ी के जैसा ही नेचर होगा, कोई नया प्रोडक्ट नहीं बन रहा है यहाँ पर, इसलिए क्या हो जाएगा, फॉल्स। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है, formation of manure from leaves is a physical change. अब पेड़ के पत्तियों से जब आप मैन्योर बनाते हैं, खाद बनाते हैं, तो क्या वो physical चेंज है? ऑब्वियस है नहीं है। क्यों? क्योंकि जो खाद बन गया वो एक नया प्रोडक्ट है जिसका नेचर पत्ता से काफ़ी भिन्न है। दूसरा कि जब खाद बन गया तो उसको वापस आप पत्ता नहीं बना सकते हैं, इसलिए ये क्या होगा, ये भी फॉल्स हो जाएगा। Means formation of manure from leaf is a physical change, false, गलत है, ये केमिकल चेंज है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सी में क्या कह रहा है, iron pipes coated with zinc do not get rusted easily. Means iron का जो पाइप है जब उस पर हम जिंक का लेयरिंग चढ़ाते हैं तो क्या वो जल्दी से उसमें जंग नहीं लगता है? तो सही है, नहीं लगता है। क्यों? क्योंकि ये गैल्वेनाइजेशन है। हम लोग पढ़े थे कि गैल्वेनाइजेशन में आयरन के ऊपर हम लोग इसका लेयर चढ़ा देते हैं, जिसके कारण यह एटमॉस्फेयर के कंटेक्ट में डायरेक्टली नहीं होता है, ना इससे ऑक्सीजन डायरेक्ट संपर्क में आता है और ना ही वाटर वेपर या वाटर, तो इसमें जंग लेट से लगेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है iron and rust are the same substance. क्या लोहा और जंग दोनों सेम सब्सटेंस है, एक ही चीज़ है क्या? दोनों का फॉर्मूला एक ही है? नहीं, अलग है। आयरन का तो हम जानते हैं कि Fe होता है, लेकिन रस्ट का Fe2O3 होता है, और दोनों का नेचर अलग है, प्रॉपर्टी अलग है, इसलिए दोनों क्या है, डिफरेंट सब्सटेंस है। तो डी का भी आंसर क्या होगा, फॉल्स होगा। वहीं ई का आंसर क्या था, ट्रू था। नाउ ई वाले को हम देखते हैं। ई में कह रहा है condensation of steam is not a chemical change. Steam बनना, स्टीम का कंडेंस होना और वाटर वेपर में चेंज होना, क्या ये एक केमिकल चेंज नहीं है? तो बिल्कुल यह केमिकल चेंज नहीं है। क्यों? क्योंकि ये इसमें स्टेट बदल रहा है। पानी का भाप बनना, भाप बन के कंडेंस करना, है ना, पानी का वेपर बनना, वाटर का वेपर बनना, उसके बाद कंडेंस होकर होना, ये सारा प्रोसेस क्या है, स्टेट चेंज हो रहा है। इसमें physical स्टेट चेंज हो रहा है, सॉलिड लिक्विड गैस ये हो रहा है। तो इसमें क्या हो रहा है, ये एक केमिकल चेंज कहलाएगा क्या? नहीं, नहीं कहलाएगा, क्योंकि स्टेट ऑफ चेंज किस में आता है, physical चेंज के कैटेगरी में आता है। तो ये था हमारा ट्रू फॉल्स। अब हम क्वेश्चन आंसर को देखेंगे।
क्वेश्चन 3 को देखेंगे जिसमें फिल इन the blanks है। पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है कि when CO2 is pass through lime water, जब CO2 को आप लाइम वाटर से पास कराते हैं यह मिल्की हो जाता है। यह मिल्की क्यों हो जाता है, दूधिया कलर का क्यों हो जाता है? क्योंकि इसमें एक कंपाउंड फॉर्म करता है जिसका नाम है कैल्शियम कार्बोनेट। इस कैल्शियम कार्बोनेट का फॉर्मूला क्या है? CaCO3। इसी CaCO3 के या कैल्शियम कार्बोनेट के फॉर्मेशन के कारण जो आपका लाइम वाटर है वो मिल्की हो जाता है। दूसरा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि the chemical name of baking soda is, baking soda का केमिकल नेम क्या है? तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट। सोडियम का नाम फार्मूला आप जानते हैं Na, hydrogen का H और CO3, NaHCO3, sodium hydrogen carbonate. तीसरा क्वेश्चन हम C number देखते हैं, इसमें क्या कह रहा है, two methods by which rusting of iron can be prevented. Means rusting of iron को आप कैसे प्रिवेंट कर सकते हैं, कैसे बचा सकते हैं, वैसा दो तरीका बताइए। तो पहला क्या होगा, पेंटिंग, और दूसरा गैल्वेनाइजेशन। क्योंकि इन दोनों के जरिए हम क्या करते हैं, आयरन का डायरेक्ट कंटेक्ट जो है एट ऑक्सीजन और वाटर से हम लोग रोक देते हैं। अब डी को देखते हैं, डी में क्या कर रहा है, changes in which only physical properties of a substances changes are called physical change. Means वैसा चेंज जिसमें केवल physical प्रॉपर्टी बदलते हैं। physical प्रॉपर्टी में क्या क्या आ गया, शेप, साइज, कलर वगैरह ये सब आ गया। ये सारे टाइप के चेंज को हम लोग फिजिकल चेंज कहते हैं। Now E number को हम देखते हैं, ई में क्या कर रहा है, changes in which new substance are formed are called chemical change. Means वैसा चेंज जिसमें नया सब्सटेंस, नया पदार्थ बनता है, उसको हम लोग केमिकल चेंज कहते हैं। ये क्वेश्चन नंबर 3 था, फिल इन the blanks. अब हम क्वेश्चन 4 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 में क्या कर रहा है, when baking soda is mixed with lemon juice, जब बेकिंग सोडा को लेमन जूस के साथ मिलाया जाता है, बबल्स are formed, bubble उसमें से एराइज होता है, with the evolution of a gas, और एक गैस भी रिलीज होता है। What type of change is it, ये किस प्रकार का परिवर्तन है, चेंज है, एक्सप्लेन कीजिए। तो कह रहा है यह एक केमिकल चेंज होगा, ऑब्वियस है केमिकल चेंज होगा। अब कह रहा है इस रिएक्शन में होता क्या है ये हम समझते हैं कि इन this reaction, इस रिएक्शन में न्यू सब्सटेंस फॉर्म करता है जिसको हम लोग CO2 कह रहे हैं। Since a new substance is form it is a chemical change, है ना। चूंकि इसमें एक नया सब्सटेंस CO2 के रूप में फॉर्म हो रहा है इसलिए ये केमिकल चेंज है, क्योंकि वैसा कोई भी चेंज जिसमें एक नया प्रोडक्ट फॉर्म हो उसको हम लोग केमिकल चेंज कहते हैं। मिनिमम एक होना चाहिए, एक से ज़्यादा भी प्रोडक्ट फॉर्म हो सकता है। तो ये क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर था। तो अब हम लोग क्वेश्चन नंबर 5 देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 5 में कह रहा है कि when a candle burns both physical and chemical change takes place. कह रहा है कि एक जब मोम को आप जलाते हैं, मोमबत्ती को जलाते हैं, तो दोनों प्रकार के चेंज को डिपिक्ट करता है, that is physical और केमिकल दोनों को शो करता है। कह रहा है आइडेंटिफाई the changes, in changes को पहचानिए। गिव अनदर एग्जाम्पल, एक दूसरा एग्जाम्पल दीजिए जिसमें आप दोनों टाइप के चेंज को बता सके कि हो रहा है। तो हम इसका आंसर कैसे लिख सकते हैं, तो इसका आंसर हम लिख सकते हैं कि सबसे पहले हम physical चेंज को लिखेंगे कि किस प्रकार से कैंडल में आपको physical चेंज दिखता है। तो कह रहा है melting of wax is a physical change, wax का पिघलना, मोम का पिघलना एक physical चेंज शो करता है मोमबत्ती में। क्यों? क्योंकि इसको आप अगेन टर्न कर सकते हैं सॉलिड वैक्स में, मतलब ये रिवर्सिबल है, इसलिए physical चेंज है। वहीं दूसरा केमिकल चेंज क्या है, केमिकल चेंज इसलिए है कैंडल क्योंकि बर्निंग ऑफ कैंडल, क्योंकि बर्निंग ऑफ वैक्स के कारण कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हो रहा है और साथ ही साथ स्मोक या अदर प्रोडक्ट प्रोड्यूस हो रहा है, तो न्यू प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा है, इसलिए ये केमिकल चेंज है। तो बर्निंग ऑफ कैंडल इस प्रकार से physical और केमिकल दोनों चेंज शो करता है। वहीं एक खुद से एग्जाम्पल हम क्या लेंगे, फैमिलियर एग्जाम्पल, LPG कुकिंग गैस का लेंगे जो हम लोग किचन में यूज करते हैं, ये भी बोथ physical और केमिकल चेंज शो करता है। और फिजिकल चेंज में क्या शो करता है कि जब आप एलपीजी आपका सिलेंडर से बाहर निकलता है, come out from the cylinder, यह कन्वर्ट हो जाता है गैसियस फॉर्म में। गैसियस फॉर्म में किस फॉर्म से आता है? लिक्विड फॉर्म से। तो यहाँ पर आप चेंज ऑफ स्टेट देख रहे हैं जो कि physical प्रॉपर्टी है, इसलिए ये फिजिकल चेंज हो गया। अब होता क्या है कि एलपीजी सिलेंडर में एलपीजी को प्रेशराइज करके लिक्विफाइड कर दिया जाता है और उसमें स्टोर कर दिया जाता है। वहीं यह केमिकल चेंज कब शो करता है? जब यह बर्न होता है। तो हम लोग जानते हैं कि बर्निंग में केमिकल रिएक्शन इन्वॉल्व है और यह एक केमिकल चेंज है। तो नेक्स्ट हम क्या देखते हैं, how would you show, question number 6 है, how would you show that setting of curd is a chemical change. Means दही का जमना केमिकल चेंज है, ये आप कैसे बता सकते हैं? तो कह रहा है setting of curd is a chemical change because, क्योंकि वंस कर्ड is formed, जब एक बार दही बन जाता है, जम जाता है, milk can not be reobtain from it, इसको आप वापस दूध नहीं बना सकते हैं। ऑल्सो है ना, और curd is different from the milk in taste, smell and other chemical properties. और दूसरी बात यह है कि यह जो कर्ड है इसका टेस्ट मिल्क से कम्प्लीटली डिफरेंट है, टेस्ट के मामले में, स्मेल के मामले में या दूसरे केमिकल प्रॉपर्टीज़ के मामले में। इसलिए दूध का जमाना दही के रूप में एक केमिकल चेंज कहा गया है या होता है। क्वेश्चन नंबर 7 देखते हैं। क्वेश्चन 7 में कह रहा है explain why burning of wood is and cutting it into small piece are two different types of changes. Means लकड़ी को जलाना और लकड़ी को पीसेस में काटना दोनों डिफरेंट टाइप ऑफ चेंज है, या आप बताइए। तो हम क्या कह सकते हैं कि burning of wood is a chemical change, लकड़ी का जलाना केमिकल चेंज है because new substance like ash, smoke etc are formed, क्योंकि जब आप लकड़ी को जलाते हैं तो राख, धुआं वगैरह ये सब प्रोड्यूस होता है जो कि एक नया प्रोडक्ट है, इसलिए बर्निंग ऑफ वुड क्या है, केमिकल चेंज है। वहीं कटिंग ऑफ वुड जो है वो physical चेंज है, क्योंकि no new substances are formed, कोई नया सब्सटेंस फॉर्म नहीं होता है। सिर्फ होता क्या है कि ओनली physical प्रॉपर्टी जो है लकड़ी का वो बदलता है। physical प्रॉपर्टी कहने का मतलब वुड को जब आप काटते हैं तो उसका शेप, साइज ये बदल जाता है, इसलिए कटिंग ऑफ वुड जो है वो फिजिकल चेंज हो गया और बर्निंग ऑफ वुड क्या हो गया, केमिकल चेंज हो गया। अब now we will discuss question number 8। Question number 8 में क्या कह रहा है, describe how crystals of copper sulphate are prepared. Copper sulphate के क्रिस्टल को कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। तो अगर आप वीडियो पे नए हैं, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक कीजिए। तो पहला हम स्टेप क्या लिखेंगे, इसको स्टेप वाइज लिख लेंगे ताकि आसान हो याद करने में भी लिखने में भी। तो पहला स्टेप क्या लिखेंगे, take some water in a beaker, एक बीकर में कुछ वाटर ले लेना है। उसके बाद दूसरे स्टेप में क्या करेंगे, फ्यू ड्रॉप्स जो है डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड का उसमें हम ऐड कर देंगे। तीसरा पॉइंट क्या करेंगे, बॉयल करेंगे उस वाटर को और कॉपर सल्फेट पाउडर उसमें मिलाएंगे। स्टीरिंग, वाइल स्टीरिंग मीन्स चलाते हुए, और तब तक मिलाएंगे जब तक और पाउडर उसमें न घुल जाए, मीन्स पाउडर का घुलना रुक जाए। फोर्थ स्टेप क्या करेंगे, then filter the solution. यहाँ पर फिल्टर छूट गया है, ऊपर में एरो लगा के लिख दिया गया है कि then filter the solution, उसके बाद सॉल्यूशन को फिल्टर करिए, बीच में ब्लैंक है कुछ नहीं है। अब यहाँ आ जाएंगे and let it to cool down, जब छान लेंगे तो उसके बाद उसको ठंडा होने छोड़ देंगे। अब क्या होगा, the crystal of the copper sulphate separate out. अब जो कॉपर सल्फेट का क्रिस्टल होगा आपको सेपरेट होता हुआ दिख जाएगा, मिल जाएगा।
इसी प्रोसेस को हम लोग क्रिस्टलाइजेशन भी कहते हैं। तो ये था क्वेश्चन नंबर 8 जो स्टेप वाइज लिख दिया गया है, आप इसको कॉपी कर सकते हैं और समझ सकते हैं, लिख सकते हैं, है ना, किस प्रकार से लिखा जाता है ये भी सीख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 में कह रहा है explain how painting of an iron gate prevents it from rusting. आपको यह विस्तार से बताना है कि किस प्रकार से आयरन गेट को पेंट करके आप उसको जंग लगने से बचा सकते हैं। तो आप जानते हैं कि painting of iron gates prevent it from direct contact of oxygen water. जब आप पेंट कर देते हैं, पेंट का लेयर चढ़ा देते हैं आयरन गेट पे, तो वह डायरेक्ट एटमॉस्फेयर से कंटेक्ट को ख़त्म कर देता है। अब इससे क्या हो रहा है, जो आयरन गेट है उसमें ना ऑक्सीजन डायरेक्ट मिल पा रहा है उसको, ना डायरेक्ट वाटर का फॉर्म मिल रहा है, कोई भी वेपर के रूप में हो, मॉइस्चर के रूप में हो या पानी के रूप में हो। अब इस प्रकार से यह प्रिवेंट करता है रस्टिंग को, है ना। और हम जानते हैं जैसा कि as rusting requires oxygen and water both, तो जब तक आयरन ऑब्जेक्ट को ऑक्सीजन और वाटर दोनों नहीं मिलेगा तब तक जंग लगेगा नहीं। इसको इस प्रकार से पेंटिंग जो है आयरन ऑब्जेक्ट को रस्ट से बचाता है या रस्टिंग से बचाता है। ये था question number 9। Now question number 10 में क्या कह रहा है, explain why rusting of iron object is faster in coastal areas than in deserts. Means मरुस्थल के कंपेरिजन में जो तटीय क्षेत्र है वहाँ पर ज़्यादा जल्दी जंग क्यों लगता है आयरन ऑब्जेक्ट में। तो कह रहा है आयरन रस्टिंग जो होता है आयरन का, वो उसमें क्या क्या चीज़ की ज़रूरत होती है, वाटर की और ऑक्सीजन की। अब इन कोस्टल एरियाज जो तटीय क्षेत्र है, the amount of moisture present in air is higher than that in desert areas. जो तटीय क्षेत्र है वहाँ पर वाटर का जो ये मॉलिक्यूल्स है वो ज़्यादा मौजूद रहता है हवा में डेजर्ट के कंपेरिजन में। सो इसलिए प्रोसेस जो है रस्टिंग का वो फास्टर है कोस्टल एरियाज में then desert से, इसलिए मरुस्थल की तुलना में तटीय क्षेत्र में रस्टिंग का स्पीड ज़्यादा होता है। अब क्वेश्चन नंबर 11 देखते हैं जो कि एक MCQ type question है। इसमें क्या कह रहा है कि क्वेश्चन नंबर 11 में कि the gas we use in kitchen is called. अब इसका उदाहरण भी हम पहले लिख चुके हैं कि वो गैस जो हम लोग किचन में यूज करते हैं वो लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस है। In the cylinder it exist as a liquid, cylinder में यह लिक्विड के फॉर्म में एग्जिस्ट करता है, होता है। When it comes out of the cylinder, जब यह सिलेंडर से बाहर निकलता है यह गैस बन जाता है। ये पहला चेंज है, तो चेंज ए इसको कहा गया। अब चेंज ए में क्या आप देख रहे हैं कि जब सिलेंडर से एलपीजी निकलता है तो गैसियस फॉर्म में निकलता है, that means यहाँ पर चेंज ऑफ स्टेट शो कर रहा है। और चेंज ऑफ स्टेट किस चेंज में होता है, physical में। तो ए क्या है, physical चेंज है। वहीं it burns then it burns, जब यह बाहर आ जाता है तो यह जलता है, तो ये चेंज भी हो गया। अब जलना क्या है, आप जाना है कि केमिकल रिएक्शन होता है जब भी बर्निंग होता है और जलने में नया प्रोडक्ट फॉर्म होता है, इसलिए ये केमिकल चेंज है। मतलब ए के इस प्रकार का चेंज आपको दिखा physical, बी किस टाइप का दिखा केमिकल। अब कह रहा है फॉलोइंग स्टेटमेंट को पढ़ना है, आंसर देना है। पहला स्टेटमेंट क्या क्या कह रहा है कि process A is a chemical change. क्या प्रोसेस ए केमिकल चेंज है? नहीं है, क्योंकि हम लोग देखे हैं कि यह physical चेंज है। Process B is a chemical change, B chemical change है, हाँ है। अब सी में कह रहा है both process A and B are chemical change. क्या दोनों प्रोसेस केमिकल चेंज है? नहीं है, क्योंकि चेंज ए हमारा physical है और चेंज बी हमारा केमिकल है, इसलिए हमारा सही आंसर क्या होना चाहिए, बी होना चाहिए। तो आंसर 2 होगा। और लास्ट में क्या कह रहा है, none of the process is a chemical change, कोई प्रोसेस केमिकल चेंज नहीं है। ये भी गलत है। क्यों गलत है? क्योंकि बी हमारा केमिकल चेंज है।
ये भी गलत है। ओनली सही क्या है, 2 है। तो ये था क्वेश्चन नंबर 11 जो कि हम लोग पहले के क्वेश्चन में कर चुके हैं इसका एग्जाम्पल। दूसरा 12 में क्या कह रहा है, 12 में एनारोबिक बैक्टीरिया डाइजेस्ट करता है animal waste and produce biogas. Anaerobic bacteria जो है वो एनिमल के वेस्ट को, जो कि डंग वगैरह होगा या बॉडी पार्ट्स होगा, उसको वेस्ट करके क्या कर देता है, बायोगैस बना देता है। अब यहाँ पर देखिए एक नया प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा है बायोगैस के रूप में, बायोगैस के रूप में एक नया प्रोडक्ट फॉर्म हो रहा है। तो ये चेंज ए है, चेंज ए को हम क्या कह सकते हैं, ये केमिकल चेंज है। वहीं दूसरा में कह रहा है कि the biogas is then burnt as fuel. अब इस बायोगैस जो प्रोड्यूस हो गया इसको ईंधन के रूप में जलाया जाता है, ये चेंज बी है। तो आप देख रहे हैं जब भी बर्निंग होगा तो क्या होगा, केमिकल चेंज होगा, क्योंकि इसमें केमिकल रिएक्शन इन्वॉल्व है। साथ ही साथ बर्निंग के दौरान CO2 smoke वगैरह प्रोड्यूस होता है, जो कि एक न्यू प्रोडक्ट है। अब हमको ये स्टेप्स देखना है कि क्या क्या कह रहा है। तो पहला में कह रहा है कि process A is a chemical change, process A chemical change है क्या, तो हाँ है। तो process B is a chemical change, process B chemical change है क्या, हाँ है। तो ए भी केमिकल चेंज है और बी भी केमिकल चेंज है। अब नेक्स्ट हम क्या देखते हैं, नेक्स्ट में कह रहा है कि both process A and B are chemical change, यही आंसर होना चाहिए, दोनों केमिकल चेंज है, तो हमारा आंसर 3 होगा। None of the process is a chemical change, कोई भी प्रोसेस केमिकल चेंज नहीं है, ये तो गलत है। तो हमारा आंसर क्या होगा, आंसर 3 होगा, क्योंकि दोनों केमिकल चेंज है, ए और बी चेंज, दोनों चेंज केमिकल चेंज हैं। तो ये था चैप्टर 5 का क्वेश्चन आंसर। अगर वीडियो पसंद आ रहा है वीडियो को जरूर लाइक करो सब और चैनल को सब्सक्राइब करो। साथ ही साथ नेक्स्ट वीडियो के लिए वेट करो। कमेंट बॉक्स में कमेंट भी कर सकते हो। Thank you.